हाय फ्रेंड, आज हम बनाएँगे मिर्ची का पकौड़ा। आपने मिर्ची का पकौड़े तो बहुत खाए होंगे, लेकिन इस तरह से बनाइए, खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इधर हमने चार लंबे वाले मिर्ची लिए हैं, उसे अच्छी तरह से हमने धो लिया है। अब इसके सारे बीज को हम निकाल लेंगे। मिर्ची को हम बीज से कट लगाएँगे और सारे मिर्ची के बीज को हम निकाल लेंगे इस तरह से। देखिए, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Share करें, Subscribe करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरे वीडियो का नए नए वीडियो का notification आपको मिलता रहे। तो देखिए, इधर हमने कुछ मसाले लिए हैं, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, नमक, जिंजर, गार्लिक, हरी वाली मिर्ची उसे बारीक काट लिए हैं। और इधर हमने एक प्याज का टुकड़ा लिया, उसे भी हमने काट लिया है और चार पनीर के टुकड़े लिए हैं। सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पनीर को हम अच्छी तरह से हाथों से क्रश कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम सभी को मिक्स करके मिर्ची का स्टफिंग रेडी करेंगे। अब हम मिर्ची के बीच वाले भाग में इसे सारे स्टफिंग को भरेंगे।
लिख भी सकता है।
ये देखिए, इस तरह से हम थोड़े-थोड़े स्टफिंग लेकर इसके बीच में डालेंगे। इसी तरह से हम चारे मिर्ची में स्टफिंग भर देंगे।
नहीं तो
इस तरह से आप मिर्ची का पकौड़ा बनाइए, काफ़ी अच्छा लगता है खाने में और बिल्कुल क्रीमी लगेगा।
Subject
इधर हमने एक बाउल लिया है, उसमें हम दो चम्मच बेसन लेंगे,
you can store information हमेशा store you can drop it
उसमें हम इस मंगरेला डालेंगे एक चम्मच, एक चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़े थोड़े पानी डालकर एक बैटर तैयार करेंगे।
you can
ये देखिए, इस तरह से मेरा बैटर बनकर रेडी है। अब जो हमने मिर्ची का तैयार किया है स्टफिंग वाला, उसे इसमें हम कोट कर लेंगे।
and receive yeah
अब इसे गरम-गरम तेल में इसे हम डाल देंगे और फ्राई कर लेंगे
six thousand name
इस तरह से। एक तरफ पक जाएगा तो दूसरी तरफ पलट उलट कर हम इसे फ्राई करेंगे।
name a place.
ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो गया। इसे अब हम निकाल लेते हैं और ये हमारा खाने के लिए रेडी है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Share करें, Subscribe करें। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो बेल बटन को दबाना ना भूलें।